हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अभिषेक गुप्ता आज आपसे डिस्कस करूंगा शोल्डर यानी कंधे के जॉइंट के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, shoulder joint जो है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स जॉइंट है। इस जॉइंट के अंदर में यदि आप बाकी जॉइंट्स के कंपैरिजन में देखें तो इस जॉइंट के अंदर मूवमेंट जो है वो ऑलमोस्ट 360 डिग्री, यानी कि जैसे हम बॉलिंग एक्शन करते हैं तो ऑलमोस्ट 360 डिग्री मूवमेंट होता है और बाकी जॉइंट्स में प्रायः 120 डिग्री से ज़्यादा मूवमेंट नहीं रहता। तो दोस्तों, जब ये किसी भी चीज़ की एक कीमत चुकानी पड़ती है, तो जब इस जॉइंट की मोबिलिटी ईश्वर ने हमें दी है तो इस जॉइंट की जो मोबिलिटी है उसकी कीमत हमने चुकाई है स्टेबिलिटी देकर के, यानी कि जो ये जॉइंट है वो इनहेरेंटली एक अनस्टेबल जॉइंट है। तो क्या होता है कि जब हम कई बार कुछ स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करते हैं या इंजरी हो जाती है तो उसकी वजह से यंग लोगों के अंदर ये कंधा बार बार उतरने लग जाता है। तो जब ये कंधा उतर जाता है तो लोगों का आगे का मांस फटा हुआ होता है और कई बार कुछ हड्डी का अंश भी अपने साथ में लेकर उतरता है। ऐसी परिस्थिति में जब पेशेंट हमें आते हैं तो वो बताते हैं कि डॉक्टर साहब, हाथ जो है हम पीछे ले जाने में हमें डर लग रहा है, या कई बार पीछे ले जाने पर या सोते टाइम भी हमारा हाथ या कंधा उतर जाता है। तो यदि आपका कंधा बार बार उतरता है और आपको इस तरह से अपने कंधे के मूवमेंट में डर का एहसास होता है तो मेरी आपसे ये राय है कि आप एक ऑर्थोपेडिक आर्थ्रोस्कोपी और स्पेशली शोल्डर सर्जन से मिलें, क्योंकि शोल्डर ये जो जॉइंट है ये बहुत ही विषम जॉइंट है और बहुत कम ऑर्थोपेडिक सर्जन इसके बारे में पूरा ज्ञान रखते हैं। दूसरी एक बीमारी जो कि कॉमनली हमारे समाज में मिलती है वो है frozen shoulder, यानी कंधे का मांस चिपक जाना, कंधा जाम हो जाना। जब आपका कंधा जाम हो जाता है तो आपके कंधे के सभी मूवमेंट्स में आपको दिक्कत आती है, स्पेशली हाथ को अपने पीछे ले जाना या ऊपर उठाना या कंघी करना, ब्रश करना, पीछे की तरफ ले जाना, लेडीज की अपने ब्रा के हुक लगाने में दिक्कत आना, पुरुषों को पैंट से पर्स निकालने में दिक्कत आना। तो यदि आपको ये सब सिम्टम्स हैं तो संभावना है कि आपका कंधा जो है वो frozen shoulder की स्थिति में आ चुका है। तीसरी एक स्थिति जो मैं अब आपको बताना चाह रहा हूँ वो है कंधे का मांस फटना। देखिए दोस्तों, ये जो एक तकलीफ है ये प्रायः ओल्ड एज में या इंजरी के केसेस में आती है, जब कंधे का अंदरूनी मांस फट जाता है। जब ये मांस फट जाता है तो व्यक्ति को अपने हाथ कंधे को उठाने में, मूवमेंट करने में दर्द का महसूस होता है, स्पेशली रात के टाइम आपका दर्द ज्यादा हो जाता है। तो यदि आपके कंधे में दर्द ज्यादा है, आपकी उम्र ज्यादा है और आपके कंधे में रात के टाइम दर्द ज्यादा है तो आपको अगेन एक शोल्डर सर्जन से मिलना चाहिए। अब इन सभी तकलीफों के अंदर में आपका जो डॉक्टर है वो आपको पहले क्लिनिकली असेस करेगा, वो देखेगा कि आप किस प्रोफाइल के अंदर फिट बैठते हैं और आपकी बीमारी क्या है। और जब भी आपकी बीमारी का डायग्नोसिस होगा, चाहे फिर वह क्लिनिकल डायग्नोसिस है, एक्सरे के द्वारा है या विशेष परिस्थिति में एमआरआई की जांच करा के, तो उसकी अकॉर्डिंगली हम आपका इलाज करते हैं। यह इलाज प्रायः एक्सरसाइज फिजियोथेरेपी होता है और विशेष परिस्थिति में दूरबीन यानी आर्थ्रोस्कोपी का इलाज भी हम करते हैं। Thank you.